शिक्षक गण, कर्मचारी गण और मेरे उर्जावान युवा साथियों गुर्देव रबिंद्रना टैगोर ने जो अद्भूत धरोहर मा भारती को समपी है उसका हिस्सा बनना आप सभी साथियों से जुड़ना मेरे लिए प्रेरग भी है आनंद दायक भी है और एक नई उर्जा भरने वाला है अच्छा होता मैं इस पवित्र मिट्टी पर खुद आ करके आपके बीच सरीख होता लेकिन जिस प्रकार के नए नियमों में जीना पड़ रहा है और इसलिए मैं आज रूबरू ना आते हुए दूर से ही सही आप सब को प्रणाम करता हूं इस पवित्र मिट्टी को प्रणाम करता हूं इस बार तो कुछ समय के अंतराल पर मुझे दूसरी बार ये मोका मिला है आपके जीवन के इस महत्वपून आउसर पर आप सभी युवा साथियों को माता पिता को गुरुजनों को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं अनेक अनेक शुब कामनाई देता हूं साथियों आज एक और बहुत ही पावन आउसर है बहुती प्रेरणा का दीन है आज चत्रपती सिवाजी महराज की जन्मजेंती है मैं सभी देशवास्यों को चत्रपती सिवाजी महराज की जन्ती पर बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूं गुर्देव रविंदरना टेगोर जी ने भी सिवाजी उत्षब नाम से बीर सिवाजी पर एक कभीता लिखी थी उन्होंने लिखा था कौन दूर शताब देर कौन दूर शताब देर कौन एक अख्यात दिबसे नाही जानी आजी मनार्ठार कौन शोयले एरंडेर अंधकारे बसे हे राजा सिवाजी तब भाल उद्यासियाए भावना तैत प्रभावत ऐसे छिल नामी एक धर्म राज्य पाशे एक धर्म राज्य पाशे खंड छिन विख्षिप्त भारत बंधे दिबामी यानि एक सताबदी से भी पहले किसी एक अनाम दिन मैं उस दिन को आज नहीं जानता किसी परवत की उंची चोटी से किसी घनेवन में ओ राजा सिवाजी क्या ये विचार आपको एक बिजली की रोश्री के तरह आया था क्या ये विचार आया था कि चिन भिन इस देश की धर्ती को एक सुत्र में पिरोना है क्या मुझे इसके लिए खुद को समर्पित कर रहा है इन पंक्तियों में छत्र पती बीर सिवाजी से प्रणा लेते हुए है भारत की एक्ता भारत को एक सुत्र में प्रणों का आवान था देश की एक्ता को मजबूत करने वाली इन भावनाओं को हमें कभी भूलना नहीं है पल पल जीवन के हर कदम पर देश की एक्ता अखंडित्ता के इस मंत्र को हमें याद भी रखना है हमें जीना भी है यही तो टागवर का हमें संदेश है साथियों आप सिर्फ एक विश्व वित्याले का ही हिस्सा नहीं है बलकि एक जीवन्त परंपरा के वाहग भी है गुरुदेव अगर विश्व भारती को सिर्फ एक उनिवर्सिटी के रुप में देखना चाहते तो वो इसको ग्लोबल उनिवर्सिटी या कोई और नाम दे सकते थे लेकन उन्होंने इसे विश्व भारती विश्व विध्याले नाम दिया उन्होंने कहां था विश्व भारती प्रिश्व भारती आएगा वो पुरी दुनिया को भारती विश्व भारती से प्रिक्षा थी कि यहां जो सिखने आएगा वो पुरी दुनिया को भारत और भारती अता की द्रटी से देखेगा गुर्देव का यह मॉडल ब्रह्म त्याग और आनंद के मुल्यों से प्रेरित था इसलिए उन्होंने विश्व भारती को सीखने का ऐसा स्थान बनाया जो भारत की सम्रुद्ध दरोहर को आत्मसाथ करे उस पर शोद करे और गरीब से गरीब की समस्याओं के समाधान के लिए काम करे ये समस्कार में पूर्व में यहां से निकले छात्र छात्राओं में भी हमें दिखता है और आपसे भी देश की यही अपेक्षा है साथियों गुर्देव टेगोर के लिए विश्व भारती सिर्फ ज्यान देने वाली ज्यान परोसने वाली एक समस्था मात्र नहीं थी यह एक प्रयास है भारतिय संस्कृति के सिर्फस्त लक्ष तक पहुचने का जिसे हम कहते हैं स्वयम को प्राप्त कर जांग जब आप अपने केंपस में बुद्वार को उपासना के लिए जुडते हैं तो स्वयम से ही साख्षात कार करते हैं जब आप गुर्देव द्वारा सुरू किये समारों में जुडते हैं तो स्वयम से ही साख्षात कार करने का एक अउसर प्राप्त होता है जब गुर्देव कहते हैं आलो अमार आलो ओगो आलो भुबन भारा तो यह उस प्रकास के लिए ही आवान है जो हमारी चेतना को जागुर्द करती है गुर्देव टेगोर मानते थे विवीतताएं रहेगी विचारधाराएं रहेगी इन सब के साथ ही हमें खुद को भी तलाशना होगा वो बंगाल के लिए कहते थे बांगलार माटी बांगलार जौल बांगलार बायू बांगलार फोल पुन्य होग पुन्य होग पुन्य होग हे भगवान लेकिन साथ ही वो भारत की विवितता की भी उतना ही गवरवगान बड़े भाव से करते थे वो कहते थे हे मोर चित्तो पुन्यो हे मोर चित्तो पुन्यो तिर्थे जागोरे धिरे इभारो तेर महा मनोबेर सागोरो तिरे हे थाए दाराए दबाहू बाराए नमो नरोदे बोतारे और ये गुरुदेव का ही विशाल विजन था कि सांती निकंतन के खुल्ले आसमान के नीचे वो विश्व मानव को देखते थे एशो कर्मी एशो घ्यानी एशो जनकल्यानी एशो तपस राजो है एशो है दिशक्ती संपद मुक्ता बंधो शोमाज है हे स्रमिक सात्यों हे जानकार सात्यों हे समाज सेवियों हे संतों समाज के सभी जागरुक सात्यों आईए समाज की मुक्ति के लिए मिलकर के प्रयास करें आपके केंपस में ज्यान प्राप्ति के लिए एक पल भी बिताने वाले एक पल भी बिताने वाले का ये सोभाग्य है कि उसे गुरुदेव का ये वीजन मिलता है सात्यों विश्वभारती तो अपने आप पे ज्यान का वो उन्मुक्त समंदर है जिसकी नीव ही अनुभव आधारित सिख्षा के लिए रखी गई ज्यान की क्रियेटिविटी की कोई सिमा नहीं होती है इसी सोच के साथ गुरुदेव ने इस महान विश्वविद्याले की स्थापना की थी आपको ये भी हमेशा याद रखना होगा कि ज्यान विचार और स्किल स्टेटिक नहीं है पत्थर की तरह नहीं है स्थीर नहीं है ये जिवन्त है ये सतत चलने वाली प्रक्रिया है और इसमें कोर्स करेक्शन की गुंजाइज भी हमेशा रहेगी प्रोग्रेसिव अन्फोल्मेंट लेकिन नौलेज और पावर दोनों रिस्पोंसिबिलिटी के साथ आते हैं जिस प्रकार सत्ता में रहते हुए संयम और संबेदन सिल रहना पड़ता है रहना जरूरी होता है उसी प्रकार हर विद्वान को हर जानकार को भी उनके प्रती जिम्मेदार रहना पड़ता है जिनके पास वो शक्ती है आपका ज्यान सिर्फ आपका नहीं बल्कि समाज की देश की अरे भावी पीडियों की भी वो धरूर है आपका ज्यान आपकी स्कील एक समाज को एक राष्ट को गवरवानवित भी कर सकती हैं और वो समाज को बदनामी और बरबादी के अंदकार में भी धकेल सकती है इतिहास और वर्तवान में ऐसे अनेक उधारण है आप देखिए जो दुनिया में आतंग पहला रहे हैं जो दुनिया में हिंसा पहला रहे हैं उनमें भी कई highly educated, highly learned, highly skilled लोग है दुसरी तरफ ऐसे भी यह लोग हैं जो कोरोना जैसी महामारी से दुनिया को मुक्ती दिलाने के लिए दिन रात अपनी जान की बाजी लगा देते हैं अस्पतालों में डटे रहते हैं प्रयोग सालाओं में जूटे हुए हैं यह सिर्फ विचारधारा का प्रस्ण नहीं है मुल बातो माइंड सेट का है आप क्या करते हैं इस बात पर निर्भर करता है कि आपका माइंड सेट पॉजिटिव है या नेगेटिव है स्कोप दोनों के लिए है रास्ते दोनों के लिए उपन है आप समस्या का हिस्सा बनना चाहते हैं या फिर समाधान का ये तै करना हमारे अपने हाथ में होता है है अगर हम उसी शक्ति उसी सामरत है उसी बुद्दि उसी वईपभगों को अपना हित देखेंगे तो हम हमेशा चारों तरफ मुसीबते देखते आएंगे समस्याय देखते आएंगे नाराज़्गी देखते आएंगे आक्रोष नजर आएगा लेकिन अगर आप खुद से उपर उट करके अपने स्वार्थ से उपर उट करके नेशन फर्स की अप्रोच के साथ आगे बढ़ेंगे तो आपको हर समस्या के बीच में भी सॉलूशन ढून देने का मन करेगा सॉलूशन नजर आएगा बूरी शक्तियों में भी आपको अच्छा ढून देने का उसमें से अच्छाई का परिवर्तन का मन करेगा और आप सित्या बढ़लेगे भी आप स्वयम भी अपने आप में एक सॉलूशन बन करके उपरेंगे अगर आपकी नियत साब है और निष्ठा माँ भारती के प्रती है तो आपको हर निर्णे आपको हर आच्रण आपका हर कृती किसी ने किसी समस्या के समाधान की तरफ ही बढ़ेगा सफलता और असफलता हमारा वर्तमान और भविश्टताई नहीं करती है हो सकता है आपको पिसी फैसले के बाद जैसा सोचा था वैसा प्रणाम न मिले लेकिन आपको फैसला लेने में डरना नहीं चाहिए एक युवा के रूप में एक मनुष्य के रूप में जब कभी हमें फैसला लेने से डर लगने लगे तो वो हमारे लिए सबसे बड़ा संकट होता है अगर फैसले लेने का होसला चला गया तो मान लीजेगा आपकी युवानी चली गई है आप युवा नहीं रहे हैं जब तक भारत के युवा में नया करने का रिस्क लेने का और आगे बढ़ने का जजबा रहेगा तब तक कम से कम मुझे देश की भविश्की चिंता नहीं है और मुझे जो देश युवा हो 130 करोड अबादी में इतने बड़ी तादात में युवा शक्ती हो तो मेरा भरोशा और मजबूत हो जाता है और इसके लिए आपको जो सपोर्ट चाहिए आपको जो माहोर चाहिए उसके लिए मैं खुद भी और सरकार भी इतना ही नहीं 130 करोड का संकल्पों से भरा हुआ सप्रों से लेकर के जीने वाला देश भी आपके समर्थन में खड़ा है साथियों विश्व भारती के सो वर्ष के इतिहासिक अउसर पड़े जम मैंने आपसे बात की थे तो उस दारान भारत के आत्म सम्मान और आत्म निर्भरता के लिए आप सभी युवाओं के योगदान का जिक्र किया था यहां से जाने के बाद जीवन के अगले पड़ाव में आप सभी युवाओं को अनेक तरह के अनुभव मिलेंगे साथियों आज जैसे च्छत्रपती सिवाजी महाराज की जेंतिका हमें गर्वा हैं वैसे ही मुझे आज धरमपाल जी की आदा आती है महान गांधिवादी धर्मपाल जी आज महान गांधिवादी धर्मपाल जी की भी जन्मजेंति है उनकी एक रचना है इस ब्यूटिफुल ट्री इंडिजेनेस इंडियन एडुकेशन इन दे एटीन सेंचुरी आज आपसे बात करते हुए मैं इस पवित्र धाम में जब आपसे बात कर रहा हूं तो मेरा मन करता है उसका जीक्र मैं जुरूर करूं और बंगाल की धर्ती उर्जावान धर्ती के बीच जब आवत कर रहा हूं तब तो मेरे स्वाभावी मन करता है कि मैं जुरूर धर्मपाल जी के उस विशेव को मैं आपके सामने रखो धर्मपाल जी ने इस पुस्तक में इस पुस्तक में धर्मपाल जी ने थौमस मुंद्रों दारा किये गए एक राष्ट्रिय इस सिख्षा सर्वे में कई ऐसी बाते हैं जो हम सब को हैरान भी करती हैं और गवरों से भर देती हैं उस सर्वे में भारत की साक्षर्ता दर बहुत उंची आंकी गई थी सर्वे में ये भी लिखा था गया था कि कैसे हर गाउं में एक से जादा गुरुकुल थे और जो गाउं के मंदिर होते थे वो सिर्फ पुजापाड की जगा नहीं बेश शिक्षा को बढ़ावा देने वाले शिक्षा को प्रोथसान देने वाले एक अत्यंत्र पवित्र कारिय से भी गाउं के मंदिर जुड़े हुई रेते थे बेभी गुरुकुल की परमपराओं को आगे बढ़ाने में बल देने में प्रयास करते थे हर क्षेत्र हर राज में यह बड़ी महत्वपन बात है हर क्षेत्र हर राज में तब महाविद्यालेयों का बहुत गर्व से देखा जाता था कि कितना अबढ़ाओं का नेट्वर्क था उच्च सिख्षका के संस्तान भी बहुत बड़ी मात्रा में थे भारत पर ब्रिटीज एजुकेशन सिस्टिम थोपे जाने से पहले थोमस मुंद्रों ने भारतिये सिख्षा पद्दती और भारतिये सिख्षा व्यवस्ता की ताकत को अनुभव किया था देखा था उन्होंने देखा था कि हमारी सिख्षा व्यवस्ता कितनी वाइबरेंट है यह 200 साल पहले की बात है इसी पुस्तक में विलियम एडम का भी जिक्र है जिन्होंने ये पाया था कि 1830 में बंगाल और बिहार में एक लाग से जानदा विलेज खुल थे ग्रामिन विद्यागे थे साथियों ये बाते में आपको विस्तार से इसलिए बता रहा हूं क्योंकि हमें ये जानना आवशक है कि हमारी सिख्षा व्यवस्ता क्या थी कितनी गवरोपुन थी कैसे हर इंसान तक पहुंची हुई थी और बाद में अंग्रेजों के कालखन में और उसके बाद के कालखन में हम कहां से कहां पहुंच गए आंसे क्या हो गया गुरुदेव ने विश्व भारती में जो व्यवस्ताइं विख्षित की जो पद्धतियां विख्षित की वह भारत की सिक्षा व्यवस्ता को परतंत्रता की बेडियों से मुक्त कर लें भारत को आधुन मनाने का एक माध्यम थी अब आज भारत में जो नई राष्टिय शिक्षानिती बनी है वो भी पुरानी बेडियों को तोड़ने के साथ ही विद्यार्थियों को अपना सामर्थ दिखाने की पुरी आजादी देती यह सिक्षानिती आपको अलग-अलग विश्वों को पढ़ने की आजादी देती है यह सिक्षानिती आपको अपनी भाषा में पढ़ने का विकल्प देती है यह सिक्षानिती entrepreneurship, self-employment को भी बढ़ावा देती है ये सिख्षानिती, research को, innovation को बल देती है, बढ़ावा देती है आत्म निर्भर भारत के निर्माण में ये सिख्षानिती भी एक एहम पड़ाव है देश में एक मजबूत research और innovation, ecosystem बनाने के लिए भी सरकार लगातार काम कर रही है हाली में सरकार ने देश और दुनिया के लाखों journals की, free access अपने scholars को देने का फैसला किया है इस साल budget में भी research के लिए national research foundation के माध्यम से आने वाले पांच साल में पच्चास हजार करोड रुपिय खर्च करने का प्रस्ताव रखा है साथियों भारत की आत्म निर्भरता देश की बेटियों के आत्म विश्वात के बिना संभव नहीं है नई राष्टिय शिक्षानीती में पहली बार जेंडर इंक्लूजन फंड की विववस्ता की गई है इस policy में छट्थी क्लास से ही कारप्रेंट्री से लेकर कोडिंग तक ऐसे अनेक स्किल्स स्टेट्स पढ़ाने की योजना इसमें है जिन स्किल्स से लड़कियों को दुर रखा जाता था शिक्षानीती बनाते समय बेटियों में ड्रॉप आउट रेट जादा होने के कारणों को गंबीरता से स्टडी किया गया है इसलिए पढ़ाई में नरंतरता डिगरी कोर्स में एंट्री और एक्जिट का अप्शन हो और हर साल का क्रेडिट मिले इसकी एक नए प्रकार की व्यवस्ता की गई है साथियों बंगाल ने अतीत में भारत के सम्रुद्ध ज्ञान विज्ञान को आगे भणाने में देश को नेतुरत्व दिया और ये गवरवपुन बात है बंगाल एक भारत स्रेष्ट भारत की प्रिणा स्थली भी रहा है और कर्म स्थली भी रहा है शताब्दी समारों में चर्चा के दोरान मैंने इस पर भी विस्तार चे अपनी बात रखी थी आज जब भारत 21 सदी की नौलेज इकॉनवी बनाने की तरफ बढ़ रहा है तब भी नजरे आप पर है आप जैसे नवजवानों पर है बंगाल की ज्यान संपधा पर है बंगाल के उरजावां नागरीकों पर है भारत के ज्ञान और भारत के पहचान को विश्व के कौने कौने तक पहुंचाने में विश्व भारती की बहुत बड़ी भूमी कहा है इस वर्ष हम अपने आजादी के 75 वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं विश्व भारती के प्रतेग विद्यारती की तरफ से देश को सबसे बड़ा उपभार होगा कि भारत की छबी को और निखारने के लिए हम सम्मिल करके और विशेश करके मेरे नवजवान साथी जादा से जादा लोगों को जागुक करें भारत जो है जो मानवता जो आत्मियता जो विश्व कल्यार की भावना हमारे रक्त के कंकण में है उसका ऐसास बाकी देशों को कराने के पुरिमानव जाक को कराने के लिए विश्व भारती को देश की शिक्षा संस्ताओं का नेतृत्व करना चाहिए मेरा आग्रह है अगले पचीस वर्सों के विश्व भारती के विद्यारती मिलकर एक विजन डॉक्युमेंट बनाए जब आजादी के सो साल होंगे वर्स 2047 में जब भारत अपनी आजादी के सो वर्स का समारो बनाएगा तब तक विश्व भारती के पचीस सबसे बड़े लक्ष क्या होंगे यह इस विजन डॉक्युमेंट में रखे जा सकते हैं आप अपने गुरुजनों के साथ चिंतन मनन करें लेकिन कोई न कोई लक्ष अवश्यताय करें आपने अपने खेत्र के अनेग गाउं को गोड लिया हुआ है क्या इसकी सुरुवात हर गाउं को आत्म निर्भर बनाने से हो सकती है पुझ्यबापू ग्राम राज्य की जो बात करते थे ग्राम स्वराज की बात करते थे मेरे नौजवान साथियों गाउं के लोग वहां के सिल्पकार वहां के किसान इन्हें आप आत्म निर्भर बनाएए इनके उत्पादों को विश्व के बड़े बड़े बाजारों में पहुंचाने की कड़ी बनी है विश्व भारती तो बोलपूर जिले का मुल अधार है यहां के आर्थिक, भोतिक, सांस्कृतिक सभी गतिविज्यों में विश्व भारती रचा बसा है एक जिवन तिकाई है यहां के लोगों को समाज को ससक्त करने के साथ ही आपको अपना बुरहत दाइत्व भी निभाना है आप अपने हर प्रयास में सफल हो, अपने संकल्पों को सिद्धी में बदले जिन उद्देशों को लेकर के विश्व भारती में कदम रखा था और जिन संस्कारों और ग्यान की संपदा को लेकर आज जब आ विश्व भारती से कदम दुनिया के दहलीच पर रख रहे हैं तब दुनिया आप से बहुत कुछ चाहती है बहुत कुछ अपेच्छाएं रखती है और इस मिट्टी ने आपको समारा है आपको समाला है और आपको विश्व की अपेच्छाओं को पूर्ण करने योग्य बनाया है मानव की अपेच्छाओं के पूर्ण करने योग्य बनाया है आप आत्मी इस्वास से भरे हुए है आप संकल्पों के प्रति प्रतिबद्ध है आप संस्कारों से पुलकित हुई आपकी जबानी है ये आने वाली पीडियों को काम आएगी देश के काम आएगी इकी इश्वी सदी में भारत अपना उचीत सान प्राप्त करे इसके लिए आपका सामर्द बहुत बड़ी ताकत के रुप में उपरे का ये पूरा विश्वास है और आपी के बीच में आपी का एक सही आती होने के नाते मैं आज इस गवरवपूर रिक्षन में अपने आपको धन्यवान मानता हूँ और हम सब मिल करके इस गुर्देव टगोर ने जिस पवित्र मिट्टी विसे हम लोगों को सिक्षित किया है संसकारित किया है हम सब मिलके आगे बड़े यही मेरी आपको शुपकामना है मेरी त अरब से बहुत बहुत धन्यवाद महामहिम आपके द्वारा दिखाए गए मार्क हमारे जीवन के लिए अत्यांत महत्वपूर्ण है अब मैं माने नियों उपाचारे महदय से निवेदन करूंगी कि वे अपने आशिर वचन से हमें प्रेरित करें मैं अपने तरफ से मेरा जो अचारिया है नियुको मैं धन्यवाद देता हूं और यह अनुरुद करता हूं सर एक बड़ आप खुद आ जाए ये वर्चुएली में दिल मानता नहीं से अनुरुद है आपको सर तो मैं रिक्वेस्ट ही करूंगा सब का तरफ से आप प्लीज अजिए बड़ आजाई है यहां पर देप मुझे बहुत अचा लगेगा मैं धुरुद आऊंगा धन्यवाद सर अशीर बचन चात्रव जन्न यहां पर एकान चात्रव लट नेई जारा सुन्छेत आजिजन्न बोलछी शुत्त बलो धर्म आचरोन करो स्वाद्धाय थे के बिच्चुत होयो ना धर्म थेके बिरत होयो ना शुबकर्म थेके निब्रित होयो ना मात्री भक्त हाऊ पित्री भक्त हाऊ आचार्ज्य भक्त हाऊ अनुबद्ध कर्मेरी अनुष्ठान करवे अन्न कर्मेर नाय आमादेर सदाचारे अनुबद्धतन करवे अन्न आचारे पाशानेर मत द्रड़ा हाव परुषूर मत तिक्ना हाव हिरुन्न खंडियर मत मुल्लबान हाव कोल्लान माय हाव सर्व मनवेर बंधू और बिर्जबान रखक हाव हे सम्म सतवर्ष जिवान लापकरो